सूचना जो अभी आप सुनेंगे वो अफसरों के केवल संक्षिप्ट परिचा के लिए दी गई हैं जो इस व्यापार के माध्यम से उपलब्ध हैं। आपको उस व्यक्ति से मिलने वो अधित जानकारी मांगने के लिए प्रोच सहर किया जाता है जिसने आपको ये सामगरी उधार दी है। इस कारिक्रम के रिकार्डिंग सिधी सेमिनार से हुई है। इसलिए ध्वानी की एक समान स्पष्टता की गारंटी नहीं वी जा सकती। अभी अभी जो संदेश आप सुनने वाले हैं उसे अर्ल नाइट इंगल ने 1956 में लिखा था और रिकार्ड गिया था। दरसल ये संदेश उस सवाल का जवाब है जिसे वे अपनी नौ वर्ष की उम्र से ही लगातार ढूंटते रहे थे। अर्ल नाइट इंगल का जन्म आर्थिक मंदी के दौर में हुआ था। जब बड़े बुजर्गों से उसे अपनी सवाल का जवाब नहीं मिला तो उसने जो कुछ मिल जाए पढ़ना शुरू कर दिया। ये सोच कर कि शायद कहीं इन में उसकी सवाल का जवाब छिपा हो। कई साल गुजर गय और जब अर्ल 35 वर्ष का था तो उसने ये संदेश लिखा और इससे रिकॉर्ड करवाया। एक शनिवार की सुबर उसकी अनुपस्थिती में सेल्समैनों के एक छोटे समों के बीच उसका रिकॉर्डेट संदेश सुनवाया गया। जब अर्ल लोट कर वापस आया तो उसे मालुम हुआ कि उसकी संदेश का उन लोगों पर ऐ अपने रिकॉर्ड की कई प्रतियां बनवाई। अर्ल के आश्चरे का ठिकाना नहीं रहा जब बिना किसी विख्यापन, प्रचार या मार्केटिंग के बहुत ही थोड़े समय में उस संदेश की 10 लाग प्रतियां बिख गई। अर्ल को स्वर्ण रिकॉर्ड मिला। अपने इस्थापित हुआ। और चोकि अर्ल ने सरवाधिक आश्चरजनत रहसे का सच्चा अर्थ ढोंड निकाला था, जिससे किसी के जीवन की उपलब्धियां निर्धारित होती हैं, वे स्वयम भी अपनी घोर निर्धनता से उपर उठकर घर-घर का एक जाना पहचाना नाम ब जिससे देश विदेश में सुना जाने लगा। मैं डाइना नाइटेंगिल हूँ, उनिस सो नवासी में अपने पती के मृत्यों के बाद से मैं लगातार कोशिश करती रही कि दुनिया को प्रेरित और रोमांचित कर देने वाले अर्ल के धेरु संदेश नए से नए प्रभ जिसने उनके जीवन को सबसे ज्यादा प्रभावित किया है। आज भी उतना ही सही, उतना ही किमती और उतना ही महतोपूर्ण है जितना कभी उस समय था। तो अब मैं आप सब को आमंत्रत करती हूँ कि आप आराम से बैठ जाएं और अर्ल नाइटिंगल के इस मूल रेकॉर्डिंग सरवाधिक आश्चर जनक रहसे का आनन्द उठाएं मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस दुनिया का सबसे आश्चर जनक रहसे क्या है। इस बात को अभी बहुत लंबा समय नहीं गुजरा है कि महान चिकटसक और नोबेल पूरसकार विजेता अलबर्ट स्विद्सर से लंदन में एक इंट्रव्यू के दौरान किसी रेपो में आप से बात करना चाहता हूँ। आज हम एक सुनहरे युग में रह रहे हैं। ये वो दौर है जिसके लिए आजनी हजारों वर्षों से सपने देख रहा था और महनत कर रहा था। लेकिन जब आज ये दौर हमें उपलब्द हो गया है तो हमने इसे प्रदत मान लिया है यूँ ही उपहार में मिला हुआ। लेकिन इसके पीछे छेपे संघर्ष और महनत को हम भूल गए हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि दरसल होता क्या है। चलिए हम ऐसे सो लोगों को लेते हैं जिन्होंने 25 वर्ष की उमर में अपने कैरियर की शुरुआत की। क्या आप आप इनमें से किसी से भी पूछें कि क्या आप कामियाब होना चाहते हैं तो वो कहेगा नश्यत तोर पर। और आपने गोर भी किया होगा कि उसकी आँखों में जीवन के प्रते एक उत्सुकता एक जग्यासा है। आँखों में खास तरह की चमक और हावभाव में एक स्प आथिक रूप से आत्म निर्भर हो चुके होंगे, इस उमर में भी काम कर रहे होंगे और बाकी नब्बे टूट चुके होंगे। अब ज़रा एक पल सोचिए, सो लोगों में से सिर्फ पांच किसी इस्तर तक पहुँच सके। इतने ज्यादा नाकाम क्यों रहे? उस चमक, उस चंगारी का क्या हुआ? जो पचीस वर्ष के उमर में उनके भीतर थी? वे सपने, वे उम्मीदें, वे योजनाएं क्या हुई? आदमी जो करना चाहता है और जो कर पाता है उसके बीच इतना बड़ा अंतर क्यों है? जब हम ये कहते हैं कि सिर्फ पांच प्रत्रशत ने उस दिशा में आगे पढ़ना अगर एक आदमी पहले से निर्धारित लक्ष की दिशा में काम कर रहा है और जानता है कि वो कहां जा रहा है और कहां उसे जाना है तो वही आदमी सफल है यदि वो ऐसा नहीं कर रहा है तो वो असफल है यानि सफलता निर्धारित लक्ष को स साहस और होसले की विपरीत चीज कायरता नहीं है बलकि ये है अनरूपता आज हमारे सामने जो सबसे बड़ी मुसीबत है वो है अनरूपता यानि बिना सोचे समझे भीड़ के अनरूप चलने की मनस्थ थे अधिकांश लोग वैसा ही कर रहे हैं जैसा दूसरे कर रहे हैं ये 65 वज़ की उमर का होने पर भी हम ये नहीं सीख पाते कि आर्थिक रूप से आत्म निर्भर और निश्चन्द कैसे हुआ चाहे क्यों इसलिए कि हम बस औरों की लीग पर चलते हैं और मुश्किल यही है कि हम समाज के उस बड़े और गलत प्रतिशत का अनुकरन कर रहे हैं यानि उन 95 प्रतिशत का जो काम्याप नहीं हुए अब सवाल यह है कि ये लोग इतनी बड़ी संख्या में लोग औरों की नकल क्यों करते हैं इसका उत्तरवे भी नहीं जानते इन लोगों का विश्वास है कि परिस्थितियों ने उनका जीवन एक सांचे में गढ़ दिया ह ऐसे लोग बाहर से बाहरी शक्तियों से नरदेशत होने बाले लोग हैं एक बार बहुत सारे कामकाजी लोगों पर एक सर्वे किया गया और उनसे ये सवाल पूछे गए कि आप काम क्यों करते हैं सुबर सबेरे क्यों उटते हैं 20 में से 19 लोगों के पास इसका कोई कारण न रहे हैं अब हम सफलता की अपनी परिभाशा पर वापस चलें सफल कौन होता है सिर्फ वही आदमी जो अपना लक्ष पच्ट कर फिर उसकी तरफ आगे बढ़ता है ऐसा आदमी कहता है मुझे जीवन में ये बनना है और फिर उस दशा में काम शुरू करता है मैं आपको बत अपनी और माही बनना चाहती थी और वो अपनी जब्मदारी अच्छी तरह निभावी रही है वो कोने का गैस स्टेशन चलाने वाला आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्ष नरधारित किया था वो सेल्समेन काम्याब है जो एक टॉप सेल्समेन बनना चाहता है और इसी उद्देश से अपना व्यवशाय जमाता है हर वो आदमी सफल है जो पहले से अपना सोचा और नरधारित काम काफी सोच विचार कर कर रहा है क्योंकि यह वही काम है जिसे उसने सोच विचार कर करने का फैसला किया था लेकिन 20 में से सिर्फ एक आदमी ही ऐसा कर पाता है और किसी से कोई प्रतिसपर्धा करने की जगे हमें स्वैम अपना कुछ मौलिक स्रिजित और स्थापित करना है लगभग 20 सालों तक मैं उस कुझी की खोश करता रहा जिससे आदमी के आने वाले कल के बारे में पहले से सब कुछ मनमाफिक निरधारित किया सके क्या ऐसी कोई कुझी है मैं जानना चाहता हूँ जिससे भविश्य के बारे में सब कुछ तै कर दिया जाए और हम पहले से ही उसकी भविश्य बानी कर सके क्या इसी कोई कुझी है जो आदमी को सफल होने की गारंटी दे सके काश आदमी इस कुझी के बारे में जान सके और इसे इस्तेमाल करना जान सके मैं आपको बताऊँ ऐसी कुझी उपलब्द है और मैंने इसे पाया भी है क्या आपको कभी इस बात पर हैरत हुई है कि दुनिया में इतने सारे लोग कड़ी महनत और इमानदारी से काम करते हैं लेकिन उन्हें जीवन में कुछ खास हासल नहीं हो पाता जबकि कुछ लोगों को बिना महनत किये ही बहुत कुछ उपलब्द हो जाता है यानि उनके हातों में कोई जादू है जी हाँ आपने कई लोगों को कहते भी सुना होगा वो जिस चीज को भी छू देता है सोना हो जाता है क्या आपने कभी गौर किया है कि एक आदनी जो अपने जीवन में काम्याब हुआ वो हमेशा सफलता के दिशा में ही प्रतनशील रहा जबकि असफल व्यक्ते हमेशा असफलता के दिशा में ही काम करता रहा ऐसा सिर्फ लक्षियों की वज़े से ही हुआ हम मेंसे कुछ लोगों के सामने लक्षे होते हैं और वे उसी दिशा में काम करते हैं जबकि कुछ लोगों के सामने कोई लक्षे ही नहीं होता लक्षे साथ रखने वाले व्यक्ति सभल होते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि किस दिशा में आगे बढ़ना है। एक ऐसे जहाज के बारे में सोचिए जो बंदरगाह से बस चलने ही बाला है अपनी यात्रा के पूरे नक्षे और पूरी योचना के साथ। जहाज के कैप्टिन और चालक दल के सरस्यों को ये अच्छी तरह मालूम है कि इसे कहा जाना है और कितना समय लगेगा। इस जहाज के सामने एक सपष्ट लक्ष है सपष्ट लक्ष और सपष्ट मैप रखने वाला जहाज 10,000 बार अभियानमे से 9,999 बार अपने उसी लक्ष पर पहुँचेगा जहां के लिए ये रवाना हुआ था यानि शत प्रतिशत लक्ष पर अब इसी तरह के एक दूसर जह जहाज के बारे में सोचिए, फर्क सिर्फ इतना है कि इस पर कोई कैप्टन नहीं है और नाहीं कोई चालक सरस्ये, इस जहाज के सामने कोई लक्ष नहीं है, कोई उद्देश नहीं है, बस इंजन स्टार्ट करके इसे जाने दिया जाता है, मैं सोचता हूँ कि आप भी कोई मार के दर्शन, बिल्कुल यहीं बात मनुष्य पर भी लागू होती है, एक सेल्समैन का ही उधारन दीजे, आज दुनिया में कोशल सेल्समैन के व्यवसाय से बढ़कर काम्याबी की उमीद किसी और पेशे में नहीं है, अगर हमारे सामने लक्ष पच्ट हों और हम पर इश्रमिक देने को तयार हैं, उनके लिए तरक्य की असीम संभाबनाएं हैं, लेकिन आपको ऐसे कुशल लोग कितने मिल पाते हैं। अपनी सबसे कमजोर कड़ी की हिफाज़त में धीमी पड़ गई है। इसलिए आज रोजी रोटी कमाना तो काफी आसान हो गया है। आज आजएविका के लिए या परिवार चलाने के लिए किसी खास बुद्ध या प्रतिभा की जरूरत भी नहीं पड़ती। आम तोर पर आदमी रोजी रोटी की इसी सुरक्षा की तलाश में रहता है और ये तथा कथित सुरक्षा हमें उपलब्द भी है। लेकिन ये फैसला हमें करना है कि सीमा रेखा से कितनी उचाई का लक्ष हम अपने लिए निरधारत करना चाहते हैं। चलिए अब हम दुनिया के सबसे अश्चर जनक रहसे पर यानि जो कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ उस पर वापस चरें। जीवन में इस पश्च लक्ष रखने वाले लोग क्यों सफल होते हैं। और लक्ष वहीन लोग क्यों असफल हो जाते हैं। चलिए अब मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताता ह जो अरसे से आपको लुभाता रहा है। आप जो कुछ भी चाहते हैं वो सब आपके समक्ष साकार हो जाएगा और आप उन सभी चिंताओं, समस्याओं और परिस्थतियों से मुक्त हो जाएंगे जो अरसे से आपको घिरे हुए थी। शंकाएं और भय अतीत की चीज़ें हो इतिहास में जो भी महान बुद्धिमान लोग हुए हैं चाहे वे शिक्षक हों, दार्शनिक हों या पैगंबर हों उनके विचारों में कई मुद्दों को लेकर मदभेद रहा है लेकन एक मात्र इसी मुद्दे पर वे पूरी तरह सेह मत रहे हैं। महान रोम्ट समराट मार प्रकस एरियलिस्ट में कहा था मनुष्य का जीवन वैसा ही बनता है जैसा उसके बिचारों से बनाते हैं। डिज्रैली ने इसी बात को इस प्रकार कहा है कि यह यह मनुष्य चाहे और प्रतीक शक्त तरे तो हर चीज उसे हासल हो सकती है। बहुत लंबे और गहन चंतन मनन के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि एक निश्रत लक्षे वाला मनुष्य हर हाल में इसे पूरा करता है और अगर दृड इच्छा शक्ते हो तो इसकी राह में कोई अड़चर नहीं तिक सकती। राविफ वाल्डो एमर्सन का कहना है कि एक आदमी वैसा ही बनता है कि हम अपने जीवन में वांचित चीजों को वास्ताओं में घटित हुआ मान लें धीरे धीरे इस सोच का जीवन से ऐसा संपर्क स्थापित होता चला जाएगा कि वांचित चीजें वास्तों में यथार्त बन दरसल हमारी सोच हमारी आदितों और भावनाओं से इस कदर गुथ जाती हैं कि हमारा विश्वास साकार हो जाता है विलियम जेम्स ने ये भी कहा था कि यदि आप किसी परिणाम विशेश के बारे में काफी ज्यादा सोचें तो आप निश्चत तोर पर उसे हासल भी कर लेंगे अगर आप अमीर बनने के इच्छा रखते हैं तो आप एक मात्र वही लक्ष आपके सामने हो ऐसा नहो कि एक ही समय सैक्णों अलग-अलग चीज़ों पर आपका ध्यान बटके आपको बाइबल का वो कथन याद होगा कि जो विश्वास करता है उसके लिए सब कुछ संभव है डॉक्षर नॉर्मन विंसन पेले ने कहा है कि पूर विलियम सेक्सपीर ने इसे इस तरह कहा है कि हमारी शंकाएं इतनी विश्वास घाधनी है कि वे हमें कोशिश करने से भी भैभीत कर देती हैं और हम उन सभी मोर्चों पर हार जाते हैं जहां हम जीत सकते थे जॉर्ज बरनाट शौ का कहना है कि लोग अपनी हालत के लिए हमेशा अपनी परिस्थितियों को दोच देते हैं लेकिन मैं परिस्थितियों में विश्वास नहीं करता इस दुनिया में काम्याबी हासल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अ जार्थक लक्ष के बारे में सोचें तो हम जरूर इसे हासल भी कर लेंगे दूसरी और वो आदमी जिसके सामने कोई लक्ष नहीं है जिसे नहीं मालूम कि उसे कहां जाना है और जो इसी वज़े से संशे भय चिंता और परिशानियों में घिरा है वो वैसा ही हो जाएगा ज कैसे काम करता है क्यों हम वैसा ही बन जाते हैं जैसा कि हम सोचते हैं मैं आपको बताता हूं कि ये सारा कुछ क्यों और कैसे होता है कल्पना कीजिए कि एक किसान के पास थोड़ी जमीन है जमीन बड़ी अच्छी और उप जाओ है जमीन में क्या बोया जाए ये फैसला पू इनको भी इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आप उसमें कैसे विचार बोते हैं बस जो कुछ भी इसमें बोया जाएगा वो उसी की फसल आपको वापस लोटाएगा यही वास्तविक्ता लागू होती है सकारात्मक और नकारात्मक विचारों के साथ यदि आप सकारात्मक विच किसी जहरीले पौधेगा किसान जमीन में दो स्थानों पर दोनों बीजों को बो देता है वो उन स्थानों पर पानी देता है और उनकी देखभाल करता है अब जमीन जो कुछ बोया गया है उसे वापस लोटाती है दोनों पौधे उकते हैं एक अनका और दूसरा जहरीला ब और कहीं जराजमतकारी लेकिन ये जमीन के सध्धानत पर ही काम करता है ये भी इस बात की चिंता नहीं करता कि हम इसमें क्या बो रहे हैं बस जो कुछ बोया जाएगा उसे ही इसे वापस लोटाना है चाहे वो सफलता हो असफलता हो एक निश्चत सपस्ट लक्ष हो या असमं महादेश है जिसका आज तक अन्वेशन नहीं हुआ है इसमें हमारी कल्पना से भी परे सुक सम्रद्धी भरी पड़ी है यदि हम सकारात्मक विचार डाले तो ये भारी सभलता और सुक सम्रद्धी हमें वापस लोटाएगा आप कह सकते हैं कि यदि ये सही है तो लोग हमें मुफ्त मिलती हैं उनको हम बहुत कम महत्व देते हैं महत्व देते हैं उन चीजों को जो पैसे से आती हैं जबकि हकीकत में इसकी विपरीत बात ही सही होती है आज जो भी चीज़ें हमारे जीवन में वास्ताव में महत्पून हैं वे हमें निशलक उपलद्ध हैं हमार अनमोल चीजें हमें निशलक मिली हुई हैं और जिन चीजों के लिए हम पैसे खर्चते हैं वे इनके मुकाबले काफी हलकी हैं स्तरहीन और उन्हें किसी भी चीज से बदला जा सकता है लेकिन प्रकृति की और से निशलक मिली चीजें कभी बदली नहीं जा सकती और दूसरी बात ये कि मानव मन की शक्तियों का भरपूर उपयोग नहीं हुआ है मन इतना शक्तिशाली है कि इसे जो भी काम सौपा जायक कर सकता है लेकिन आम तोर पर हम बड़े और महत्वपून कामों के बदले छोटे मोटे कामों के लिए ही इसका इस्तेमाल करते हैं कई विशो वि आपको क्या करना है अपना लक्षे अपने मस्तश के रूपी जमीन में बो दीजिए ये आपके पूरे जीवन का सबसे महत्वपून फैसला है आप एक बेहत कामयाब सेल्समैन बनना चाहते हैं कंपनी के कुशल और सक्री करमचारी के रूप में जगे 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 जाना चा में बदल जाएगा कोई सवाल ही नहीं है कैसा ना हो आप समझ लीजिए कि ये प्रकृति के अन्य नियमों की तरह एक नियम है जैसा सर आइसेक न्यूटन का गुरुत्वा कर्शन का नियम है कि यदि आप किसी इमारत की छट से चलांग लगा दें तो आप नीचे ही कामों से सपना देखिए कि आपने अपना लक्षे हासल कर दिया है उनकामों के बारे में सोचिए और खुद को उन्हें करता हुआ भी देखिए जो लक्षे तक पहुचने के बाद आपको करने हैं आज हमारे समय के दोर को यदि आरशदियों का युग या अलसर और नर्वस प्रेकडाउन का योग कहा जाए तो गलत नहीं होगा आग जब चिकितसा विग्यान ने स्वास्त और लंबी उम्र पानी की दिशा में इतनी कामयाभी हासिल कर ली है लेकर इसके बावजूद लोग समस्याओं से जूजने में तनाव गरस्त हो रहे हैं और खुद को असमाइक मौत की तरफ धकेल रहे हैं ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने महान प्राकृतिक नियमों को अपनाना नहीं सीखा जो हमारे लिए बेहत कारगर और लाबकारी है कृपया अपसाइट भी सुनिये हमारे सोचने विचारने के तरीके में ही ये चमतका छुपा है दरसल हर व्यक्ति अपनी समस्त सोच का ही योगफल होता है वो स्वीकार करे या न करे लेकिन वो आज जहां जिस स्थति में भी है वो उसकी अपनी सोच का ही नतीजा है हम में से हर एक को भविश में भी अपनी आज की सोच का ही प्रतिफल मिलने वाला है क्योंकि आज कल यागले महीने यागले वर्ष हमारी सोच की जो दिशा रहेगी उसी से हमारा भविश या हमारा जीवन निर्धारितो का आपका मन मस्टश के ही आपके संपून व्यक्तित्व और जीवन को निर्धेशित करता है मुझे याद है एक बार में कहीं जा रहा था रास्ते में सुलक के नारे मन एक भारी भरकम मशीन को भीशन आवास के साथ कांग करते देखा मशीन एक बार में करीब 20 टन मिट्टी उठा रही थी और एक चूटा सा आदमी पहिया हातों में था में मशीन को निर्धेशित कर रहा था एकदम से मुझे लगा कि इस मशीन की तुलना मानव मस्टश के से की जा सकती है और विशाल उर्जा के स्रोत इस मस्टश के रूपी मशीन का नियंतरन हमारे अपने हाथों में है क्या आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे और इस शक्तशाली मशीन को इसी के भरों से छोड़कर किसी खड़ में गिर जाने देंगे या आप दोनों हाथ मजबूती से इसके वील पर जमाए रखेंगे और इसकी ताकत किसी खास उद्देश के लिए लगाएंगे ये दोनों विकल्प आपके उपर हैं क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और मशीन का नियंतरन आपके हाथों में है अब देखाना आपने कि हमें सफलता प्रदान करने वाला नियम भी एक दोधारी तलवार की तरह है हमें अपनी सोच अपने विचारों पर नियंदरन रखना चाहिए विचारों का ये नियम जहां एक और आदमी को सफलता सुक और सम्रिद्ध की और ले जाता है उसे जीवन में वे खुशियां उपलब्ध कराता है जिनका उसने अपने और अपने परिवार के लिए कभी सपना देखा था वहीं दूसरी और यही नियम उसे गटर में भी धखेल सकता है सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि मनुशिक किस तरह इस नियम का इस्तिमाल करता है यही है दुनिया का सबसे आश्चर जनक रहसे अब सवाल यह है कि मैं इसे आश्चर जनक क्यों कहूं और रहसे भी क्यों कहूं वास्तों में ये कोई रहसे तो बिलकुल नहीं है पहले पहल किसी बुद्धिमान व्यक्ति ने इस प्राकरतिक नियम की सच्चाई प्रमानिक की थी और बाद में पूरी बाइबल में बार बार इसका जिक्र हुआ है लेकिन बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा है यही कारण है कि ये लोगों के लिए आश्चर जनक है और इसी वज़े से ये रहसे भी बना रहा है मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गलियों में जाएं और एक एक कर हर व्यक्ति से पूछें के सभलता का रहसे क्या है तो आपको महीने भर की कोशिश के बाद ऐसा एक भी आदमी नहीं मिलेगा जो आपको ये बता सके आज जो कुछ हमने जाना है वो हमारे लिए वास्ताओं में अक्कंत मूलेवान है यदि हम इसे समझ कर इसे जीवन में लागू भी कर सकें ये ने सिर्फ हमारे लिए बलके हम से जुड़े और हमारे आसपास के हर व्यक्ति के लिए महत्पून है जीवन को नीरस और उबाओ नहीं बलके एक उतेजना पून अभियान होना चाहिए आदमी को अपनी जंदगी पूरी जंदा दली से भरपूर जीनी चाहिए उसे सुबे सबेरे नीन तूटने पर खुश होना चाहिए उसे अपना मन पसंद व्यवसाए करना चाहिए क्योंकि वो इसे बहतर ढंग से करता है एक बार मैंने एक दैनेक के संपारक का व्याख्यान सुना था उन्होंने अंत में जो कुछ कहा उसे मैं कभी भूला नहीं पाया उन्होंने कुछ इस तरह कहा था कि अपने व्यवसाए में मैंने कई बातें जानी एक तो ये कि लोग मूल रूप से भले होते हैं और ये भी के हम सभी कहीं से आए हैं और हमें कहीं जाना है इसलिए इस धर्ती पर बीच का समय हमें एक रोमान्चक अभियान की तरह बिताना है श्रिस्टि के रचाईता ने कहीं पहुंचने के लिए कोई सीड़ी नहीं बनाई है लेकिन उस महान्चक शिक्षक ने उस रचाईता ने समय समय पर इस रहसे का उधगाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे वो तुम्हारे समक्ष सत्य बन कर अवतरित होगा मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ ये परीक्षा 30 दिनों तक चलेगी यदि आपने अच्छी परीक्षा दी तो ये आपके जीवन को बहतर से बहतर रूप में पूरी तरह बदल देगी सत्रवी शताब्दी में वापस लोटें जब महान वैग्यानिक सर आईजक न्यूटन ने हमें भावतिकी के कुछ नियम बतलाए थे जो मनुष्य पर भी उतनी ही सक्चाई से लागू होते हैं जितनी की सुरश्टी की अन्यवस्तूओं पर इन नियमों में से एक है कि प्रतेक्रिया की बिलकुल समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूले चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते तीस दिनों के आपके प्रयोग का नतीजा बिलकुल उसी अनुपात में होका जिस अनुपात में आपने प्रयास किया होका एक डॉक्टर बने के लिए आपको कई वर्षों तक कटिन परिश्चम और अध्यन करने का मूले चुकाना होका उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या विक्री के व्यवसाई में भी हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि चीजों को बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुँचाने की या स्वीकरित करानी की भी हमारी क्षमता कितनी है लेकिन औरों को बहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूले चुकाते हैं और हमें ये मूले चुकाने को तैयार भी रहना चाहिए अब सवाल है कि ये मूल है क्या? इसमें कई बातें हैं पहली तो ये कि हमें बाउधिक रूप से और भावणात्मक रूप से ये समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं बिलकुल वैसा ही बनते भी हैं इसलिए अपने जीवन को नियंतुरित करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंतुरित करना होगा यानि हमें अच्छी तरह समझ लेना होगा कि जैसा हम बोईंगे वैसा ही काटेंगे दूसरी बात हमें अपने मंद से सभी अडचनों और बेडियों को काट फेकना होगा और ये सोच कर काम को अधिक्तम आगे बढ़ाना होगा कि यही काम हमारे लिए दैवी रूप से निरधारित है यानि ये समझना होगा कि सभी सीमा रेखाएं हमारी खुद की बनाई हुई है और हमारे सामने कल्पना से भी बढ़कर अवसर मौचूद है अर्थात हमें तमाम संकीरनताओं से और पूरवा ग्रहों से उपर उठना होगा तीसरी बात अपनी समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रिरित करने में पूरी क्षमता और साहस का इस्तेमाल करना होगा और साथ ही अपने लिए एक निश्चित और स्पष्ट लक्ष दिरधारित करने के लिए भी अपने मस्तिश को लक्ष के बारे में सभी संभव कोणों से विचार करने का अवसर देना होगा अपनी कल्पना को खुली छूट देनी होगी कि वो हर संभावित समाधान की परक कर सके ये विश्वास करने से इंकार करना होगा कि लक्ष प्राप्ति के मार्ग में कभी कोई परिस्थ पे आपको हरा भी सकती है जब आपको लक्ष की ओर ले जाने वाला मार्ग सपस्ट दिखे तो बिलकुल ततपरता से फैसला लेते हुए काम करना होगा और अपने आपको लगातार इस तत्थ से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के क्षेतर के बीच और बीच खड़े हैं और चोथी बात कि आप जो कुछ भी कमाएं उसका दस प्रत्रशत नश्चित रूप से बचाएं ये हमेशा याद रखें कि आपका व्यवसाय चाहे जैसा भी है यदि आप मूली चुकाने को तयार हैं तो उसमें अनंतसम भावनाएं भरी पड़ी हैं आईए हम उन महत्वपूर्ण बिंदूओं को दोहरा लें जो एक खुबसूरत जीवन बिताने के मूली के तोर पर हमें चुकाना है पहला हम वैसा ही बनेंगे जैसा हम सोचते हैं दूसरा कल्पना शब्द का महत्व समझें और अपने मस्तिश को उची उड़ान भरने दें तीसरी बात साहस हर दिन अपने लक्ष पर एकाग रिचित हो और चौती बात जो भी कमाएं उसका दस प्रतिशत बचाएं साथ ही ये भी याद रखें कि कोई भी विचार तब तक व्यर्त है जब तक हम उसे कार्यान वित नहीं करते हैं और अब मैं 30 दिनों के परीक्षण को समझाने की कोशिश करूँगा अपने दिमाग में ये सपष्ट कर लें कि इस परीक्षण में आप कुछ भी खोने नहीं जा रहे हैं बलके मुम्किन हैं कि आप सब कुछ पा सकते हैं दो बाते हम सब पर लागू होती हैं हम सब कुछ न कुछ चाहते हैं और हम सब किसी न किसी चीज से भैभीत रहते हैं मैं चाहूंगा कि आप एक कार्ट पर लिखें कि वो क्या चीज है जिसे आप सब से ज़्यादा चाहते हैं हो सकता है कि ये रुपिया पैसा हो आप अपनी आमदनी दोगुनी करना चाहते हो या एक खास परिमान में रुप्या कमाना चाहते हो हो सकता है कि आप एक खुबसूरत मकान चाहते हो या अपने व्यवसाय में एक काम्याबी चाहते हो या फिर जीवन में एक खास मकाम की तमन्ना हो आपको या फिर परिवार में ज्यादा तालमेल और एकता क्या भिलाशा हो हम सब कुछ न कुछ की तमन्ना जरूर रखते हैं आप अपने कार्ट पर स्पष्ट लिखिए कि आपकी कामना क्या है ये निश्रित कर लीजिए कि यही आपका एक मात्र और स्पष्ट लक्ष है आप अपना ये कार्ट किसी और को मत दिखाईए बलकि उसे अपने पास रखिए ताकि आप दिन भर में कई बारे से देख सकें इस पर लिखे गए लक्षे के बारे में हर सुबह नीन से जागने पर प्रफुलित और शांत चित्त से सोचिए दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ट को देखिए और रात में सोने जाने से पहले भी देखिए कार्ट को देखते समय ये बात याद रखें कि आप वैसे ही बनते हैं जैसा आप सोचते हैं और चूंकि अभी आप अपने लक्ष के बारे में सोच रहे हैं इसलिए ये समझे के बहुत जल्दी ही आप इस लक्ष को हासिल कर लेंगे दरसल जिस पल आपने अपने इच्छा कार्ट पर लिखी और उसके बारे में सोचना शुरू किया उसी पल से वो लक्ष आपका हो किया जब आप काम से बाहर निकलते हैं तो आस पास फैली प्रचुरता की और देखिए इस तरह की प्रचुरता पर आपका भी उतना ही अधिकार है जितना औरों का है यदि आप चाहें और प्रयत्न करें तो ये प्रचुरता आपकी हो सकती है अब हम थोड़े मुश्किल हिस्से की तरफ आते हैं मुश्किल इसलिए कि इसके अनुसार आपको कुछ नई आदतें विक्सित करनी होगी और नई आदतें आसानी से नहीं बनती हैं लेकिन अगर एक बार पढ़ जाएं तो फिर जीवन भर आपके साथ बनी रहती हैं जिस चीज से भी आपको भै लगता हो उसके बारे में सोचना बंद कर दीजिए हर बार जब कोई भैनक और नकारात्मक विचार आपके मन में आए तो उसकी जगे पर अपने सकारात्मक और महतपून लक्षे का विचार उसकी सजीव कलपना मन में ले आईए इस दोरान ऐसा समय भी आएगा जब आपको लगेगा कि ये प्रयास छोड़ दिया जाए क्योंकि आदमी के लिए सकारात्मक सोचने के अपेक्षा नकारात्मक सोचना ज्यादा आसान होता है और यही वज़ए है कि सिर्फ पांच प्रत्रशक लोग ही कामयाब हो पाते हैं आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप इसी प्रत्रशक वाले वर्ग में अपनी जगए बनाए इन 30 दिनों के लिए आपके मस्तिश का नियंतरन पूरी तरह आपके हाथों में होना चाहिए इस दोरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमती आप दें 30 दिनों की इस परीक्षण अवरी के दोरान हर दिन आप उससे भी ज्यादा काम करें जितना आपको करना है इसके अलावा एक उत्साही सकारात्मक रुख बनाए रखने के लिए पहले से भी ज्यादा कोशिश करें ये सारा कुछ ये ध्यान रखते हुए करें कि जीवन में आपको उसी अनुपात में कुछ मिलेगा जिस अनुपात में आप लगाएंगे जिस ख्षण आप किसी लक्षी की दिशा में काम करने का फैसला करते हैं उसी ख्षण आप एक सफल ग्रती बढ़ जाते हैं क्योंकि आप उसी ख्षण ऐसे सफल लोगों की शेणी में आ जाते हैं जिन्हें मालूम है कि वे किधर जा रहे हैं इसका मतलब है कि लक्ष निर्धारित करने के साथ ही आप प्रत्येक सो में से हीर्ष के पंच लोगों में आके लक्ष किस तरह हासल किया जाए इस चिंता में अपने आपको बहुत ज्यादा मतल जाईए इसे पूरी तरह उस शक्ते पर छोड़ दीजिए जो आप से ज्यादा समर्थ है आपको शिर्फ ये मालूम करना है कि आप किधर जा रहे हैं किस दिशा में जा रहे हैं बाकी के सारे प्रशने जैसे जैसे सामने आएंगे उनका जवाब भी खुद बखुद मिलता जाएका आप धर्मो पदेश के ये शब्द याद रखिए और उन्हें परीक्षन के दौरान हर दिन अपने सामने रखिए प्रशने पूछो और उसका जवाब तुम्हें प्राप्त होगा खोजो और तुम उसे पालोगे दस तक दो तुम्हारे लिए द्वार खुले का क्योंकि हर वो व्यक्ति जो जिग्यासा रखता है उत्तर पाता है जो ढूरता है उसे प्राप्त होता है और जो दस तक देता है उसके लिए द्वार खुलता है ये शब्द जितने सहज हैं उतने ही चमतकारी भी दरसल ये सिधान्त इतना सरल है कि हमारे कठिन शब्दों में उलजकर इसे समझना शायद ज्यादा मुश्किल होगा बस आप के लिए जरूरी है कि इन 30 दिनों के दौरान आपके सामने इस पच्च लक्षे हो और उसे पूरा करने का विश्वास भी चाहे आप किसी भी पेशे से जुड़े हो इन 30 दिनों के दौरान अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करें जैसा अब तक आपने पहले कभी नहीं किया हर दिन अपना लक्ष अपने सामने रखें उसके बाद जीवन का जो नया पहलू आपके सामने होगा उस पर आपको खुद आश्चर होका प्रसिद संपादिका और लेखिका डरोथी ब्रैंड ने अपने लिए इस राज को ढून दिकाला अपनी पुस्तत वेक अप एंड लिव में इस बारे में उन्होंने लिखा है उनका पूरा चिंतन मनन और दर्शन जैसे इन शब्दों में समा गिया है इस तरहे काम करो बनो असफल होना संबद है दरोथी ने अपनी परीक्षन अवधी पूरी इमानदारी और विश्वास से पूरी की और अश्चेर जनक सफलता ने उनके पूरे जीवन में बदला ला दिया अब आप तीज दिनों तक अपना परीक्षन करें लेकिन तब तक परीक्षन शुरू ना करें जब तक आप इससे जुड़े रहने के लिए खुद को पूरी तरह तयार न कर ले आप पाएंगे कि द्रड लगन शील होने की वज़े से आप में विश्वास भी जलक रहा है कहा जा सकता है कि द्रड लगन विश्वास का ही दूसरा नाम है यदि आपको विश्वास नहीं है तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते यदि 30 दिनों के परीक्षों के दौरान आप असफल हो जाएं यानि नकारात्मक विशारों से पराजित हो जाएं तो फिर से शुरुवात करें धीरे धीरे आपकी नई आदत बन जाएगी और आप अपने आपको उन गिने चुने लोगों में पाएंगे जिनके सामने कुछ भी असमभब नहीं है आप अपने कार्ड को मत भूलें जब आप जीने का ये नया धंग शुरू करते हैं तो ये कार्ड आपके लिए नहायद जरूरी है इसकी एक तरफ आप अपना लक्षे लिखें जो भी आपका लक्षे हो और दूसी तरफ धर्मो पदेश की ये पंक्तियां लिखें के संपन्द नहीं हो सका है ये ध्यान रखें कि परीक्षण अवदी के 30 दनों के दौरान आपकी प्रेरना अपने हीर्श बिंदो पर रहे सबसे बड़ी बात कि आप चिंता बिलकुल ना करें क्योंकि चिंता भे को जन्म देती है और भे जीवन को तोड़ देता है याद रखें कि आपको अपना लक्षे अपने सामने बिलकुल इस पच्च रखना है बाकी सारी चीजें खुद बखुद तय होती चली जाएंगी ये भी ध्यान रखें कि आप हमेशा शांत और प्रसंद नचित बने रहें किसी भी छोटी मोटी बात को इजाज़त ना दें कि वो आपको परिशान या खिन न करें और मार्क से हटा दें हो सकता है कि परीक्षन को कठें जान कर कोई कहे कि मैं इसकी चिंता क्यों करूं देखिए जीवन में कोई भी असफल होना नहीं चाहता कोई भी अदकचरा रहना नहीं चाहता कोई नहीं चाहता कि जीवन चिंता भय और निराशा से भरा हो इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि आप जो बोएंगे वही काटेंगे अगर आप नकारात्मक विचारों की फसल बोते हैं तो आप नकारात्मक सोच से भी भरे रहेंगे और यबी सकारात्मक विचार बोते हैं तो आपका जीवन प्रसंद रिचित सफल और सकारात्मक बने का और अब एक बात और अकसर ऐसी प्रविती देखी जाती है कि सुनी गई बातें धीरे धीरे भूलने लगती हैं इसलिए इस रिकॉर्ड को बीच बीच में बजा कर अपने आपको याद दिलाते नहें कि नई आदत विकसित करने के लिए आपको क्या करना है नियम तंतराल पर अपने पूरे परिवार के साथ बैट कर इसे सुने आपको ऐसे बहुत सारे मिलेंगे जिनका कहना होगा कि वेस नियम को जाने समझें सीखे बिना ही पैसा कमाना चाहते हैं यह वैसे लोग हैं जो बिना कोई परिश्चम किये बिना कोई कीमत चुकाए मुफ्त में ही बहुत कुछ पाना चाहते हैं और ऐसे लोग जीवन में असफल रहते हैं यहां जायज और सार्थक ढंग से पैसा कमाने का सर्वोत्तम तरीका है कि लोगों को उपयोगी और आवश्यक वस्तुएं तथा सेवाएं उपलब्द कराई जाएं हम अपने उत्पाद और सेवाओं का विन में ही लोगों को पैसों से करते हैं इसलिए प्रामानिक नियम के अनुसार हमें उसी अनुपात में आर्थिक लाब हासिल होगा जिस अनुपात में हम लोगों की सेवा करेंगे सफलता कभी भी पैसा कमाने का परिणाम नहीं है बलकि इसके विपरीत सफलता के परिणाम स्वरूप ही हम पैसा कमा पाते हैं और सफलता हमें उसी अनुपात में हासिल होगी जिस अनुपात में हम परिश्यम करेंगे लोगों को अपनी सेवाएं उपलब्द कराएंगे अधिकांश लोग इस नियम को उल्टा समझते हैं उनका मानना होता है कि अगर आप भरपूर पैसा कमा रहे हैं तो आप सफल हैं जबकि सचा ये है कि आप पैसा तभी कमा सकते हैं जब पहले आप सफलता प्रात कर लें अनिता उस आदमी की कहानी का उधारन ही बनेगा जो अंगीठी के पास बैठ गया और कहने लगा कि पहले मुझे आज दो तब मैं लकणिया डालूगा आप क्या मानते हैं आज दुनिया में कितने लोगों का जीवन के प्रति ऐसा रवय्या होका उनकी संख्या करोडों अरुबों में होकी जबकि हमें समझना चाहिए कि पहले इधन डालने पर ही आग मिले की ठीक इसी तरह हमें पहले अपने सेवा कार्यों पर ध्यान देना चाहिए और तब पैसों की उम्मीद करनी चाहिए अपने आपको कभी पैसों से मत जोड़ें बलकि परिश्यम, कारे सेवा, सपनों और उन्हें साकार करनी की इच्छा से जोड़ें आप ऐसा करके देखें और फिर देखिए कि आपके पास कितनी प्रचुर संपत्य और सम्रिद्धी आती है सम्रिद्धी भी परस्पर विनमय के नियम पर ही आधारित है कोई भी व्यक्ति जो सम्रिधी के लिए परिश्रम और योगदान करता है वो स्वयम को सम्रिध बनाता है कभी कभी ऐसा हो सकता है कि परिणाम आपको उन लोगों से न मिले जिनकी आप सेवा कर रहे हैं बलकि किसी और जगह से मिले, क्योंकि ऐसा नियम है, प्रतेक्रिया की समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है, तीज दिन की परीक्षण अवरी से एक एक दिन करके गुजरते हुए हमेशा ध्यान में रखिए कि आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के परिमान और गुणवत्ता स मापी जाएगी जो आपने लोगों को उपलब्द कराई है, और पैसा सिर्फ इस सेवा को मापने का एक पैमाना है, कोई भी व्यक्ति तब तक संब्रद नहीं बन सकता जब तक वो औरों को संब्रद ना करे, इस नियम में कोई अपवाद नहीं है, एक बार यदि ये नियम अच्छी तरह समझ लिया जाए, तो कोई भी व्यक्ति अपना भाग्य स्वेम बतला सकता है, यदि वो और अधिक चाहता है, तो उसे लोगों को और अधिक सेवा उपलब्द करानी होगी, और यदि वो और कम की चाहत रखता है, तो उसे सेवा के परिमान में भी कमी करनी हो लेने और छोड़ने की तरह जैसा सच है, कि आप जितना कुछ देंगे, उतना ही आपको वापस मिलेगा, आप इस नियम को पलट सकते हैं, ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचिएगा, क्योंकि ये असंभव है, एक जाने माने मनों चिकित सकने सफलता पाने के लिए 6 सूत्री उप कर दें, जो आशंका जतलाते हैं, कि आप सफल नहीं हो सकते, इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें, जो आपको सफल होने का विश्वास दिलाते हैं, अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं, तो अपने बश्पन के दिनों तक पीछे लोड़ कर, उन कार में अपनी धालना को बदलें, आपने जिस आदर्श सफल व्यक्ति का अनुसरन करने का फैसला किया है, उसकी जगह पर स्वेम को रख कर सोचें, और उसका अभिने करें, मानव सब्विता के ग्यात इतिहास की शुरुआत से ही विश्वास के लोगों ने जो कुछ कहा है, उ इसे दोहराएं और फिर दोहराएं, हर बार ये आदितें आपके भीतर आत्मसाथ होती चाहेंगी, ज्यादा से ज्यादा, और एक दिन ऐसा भी आएगा, जब आप आश्चेरे करेंगे कि आप किसी और धंग से कैसे जीवन व्यतीत कर रहे थे, इस नए धंग से जीवन और प्रचुरता का द्वार आपके समक्ष खुल जाएगा, और चारों और से सुक्सम्रद्ध की ऐसी वर्शा होगी जिसके बारे में कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा, पैसा भरपूर मिलेगा, लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपून है कि आपको शान्ती मिले और ये नियम अपना कर आप उन किने चुने लोगों में शामिल हो जाएंगे जो शान्त, आनंद पून और सफल जीवन गतीत कर रहे हैं, आज से ही आरंब कीजिए, याद रखिए, खोने के लिए आपके पास कुछ नहीं है, जबकि पानी के लिए एक बिलकुल नया जीवन आपके सम्मुख है अना दिकरत पुनह उत्पादन, पूरा या भाग में, किसी भी रूप में या किसी भी सादन से, इलेक्ट्रोनिकली या मेकानिकली ट्रांस्मीटर्ड जिसमें फोटो कॉपी, रिकार्डिंग, डॉप्लिकेशन या कोई भी सूचना या पुनह प्राप्ति की प्रणाली शा